रोज़ यानी गुलाब का प्लांट हम नर्सरी से ख़रीद के लेके तो आते हैं, घर पे हम लगा भी लेते हैं, कोई भी मीडिया पे लगा लेते हैं। गुलाब का प्लांट लगाने के बाद यानी गमले के अंदर लगाने के बाद एक हफ्ता बीत जाता है, दो हफ्ता बीत जाते हैं कि प्लांट में एक प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। वो प्रॉब्लम है प्लांट से न्यू ग्रोथ नहीं आ रहे हैं और न्यू ग्रोथ आ भी रहे हैं, बहुत ही कम आ रहे हैं। तो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी न्यू rose plant gamle mein lagane के बाद हमको क्या-क्या चीज़ गमले के अंदर डालना है, प्लांट को प्रोवाइड करना है। और सिर्फ न्यू rose plant ही नहीं है, आपके पास ऐसे कोई rose plant है कि काफ़ी दिन पे वो ग्रोथ पे नहीं है, काफ़ी दिन से फूल नहीं खिला रहे हैं, ब्लाइंड सूट आ रहे हैं, प्लांट में कोई पत्ते भी नहीं है, सब टहनियाँ टहनियाँ है, तो इस तरीके से भी कोई प्लांट है तो सेम तरीके से उस प्लांट को भी आप बुशी कर सकते हो, बहुत सारा ब्रांच लेके आ सकते हो। यहाँ पे एक छोटा सा जानकारी आपको दे ही देती हूँ कि फ्रेंड्स, जब आप गुलाब का प्लांट गमले में उगा रहे हो कि ज़मीन में उगा रहे हो, आपका प्लांट में ग्रोथ नहीं है, इसके मतलब है आपका rose plant में रूट का कोई ग्रोथ नहीं है। आपका rose plant का रूट बहुत ही हेल्दी रहे तो प्लांट का वेजिटेटिव ग्रोथ यानी पत्ते का ग्रोथ, ब्रांच का ग्रोथ बहुत ही अच्छे से निकल के आते हैं। तो जब भी आप रोज़ का प्लांट, गुलाब का प्लांट ग्रो करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान आपको देना है प्लांट का रूट्स को किस तरीके से आपको ग्रो करना है, प्लांट का रूट्स का किस तरीके से आपको हेल्दी बना के रखना है। गुलाब का प्लांट का रूट्स हेल्दी रहे तो प्लांट फंगस से भी बचा रहेगा, प्लांट जल्दी जल्दी सूखते नहीं। सालों साल रोज़ का प्लांट हमारे पास रहता है, हमारे garden में रहता है और पूरे साल ही फूल खिलाते रहते हैं। और ख़ास करके जब आप फरवरी मार्च का महीना में कोई गुलाब का प्लांट उगाएंगे, प्लांट बहुत ही जल्दी ग्रोथ पे आना चाहिए, क्योंकि मौसम ऐसे ही होता है, वेदर ऐसे ही होता है कि rose plant के लिए बहुत ही सपोर्टिव होता है। इस टाइम रोज़ का कोई प्रॉब्लम नहीं आता है, rose plant में भर भर के न्यू ब्रांच भी आता है, फूल भी खिलता है। ये ऑटोमेटिकली होता है, नेचर के द्वारा होता है। तो और इस टाइम आप rose plant में केयर करेंगे तो उसका जो ग्रोथ है और भी ज़्यादा से ज़्यादा हो पाता है। तो इस टाइम आपका रोज़ का प्लांट ग्रोथ नहीं हो रहे हैं, इसके मतलब आपको बहुत ही अच्छे तरीके से रूट का केयर करना है। इस वीडियो में आपको वही इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ कि रोज़ का प्लांट का रूट को आपको किस तरीके से ग्रोथ पे लेके आना है, क्या क्या चीज़ आपको इस्तेमाल करना है। और आपका पुराना प्लांट में कोई ग्रोथ नहीं है तो अब सही टाइम है, आप पुराना प्लांट को थोड़ा सा कटिंग कर दीजिए, क्योंकि मार्च का महीने के बाद आपको rose plant में कोई कटिंग प्रूनिंग नहीं करना है। तो मार्च का महीने के अंदर ही अंदर ही rose plant में आप थोड़ा सा कटिंग कर दीजिए, हर ब्रांच को थोड़ा थोड़ा करके। अगर आप हाइब्रिड रोज़ का बात करें तो और इस तरह फर्टिलाइज़र कह लीजिए कि root growth promoter कह लीजिए कि plant growth regulator कह लीजिए, आपके साथ जो शेयर करने जा रही हूँ, इस तरह आप पुराना रोज़ में भी आप काम करिए। बहुत ही जल्दी आपका rose plant का root growth हो पाएगा और प्लांट भी वेजिटेटिव ग्रोथ भी बहुत ही जल्दी आ पाएगा। तो ये तो गए हैं बेसिक बातें। अब आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से आपको नया rose plant और पुराना rose plant जो ग्रोथ पे नहीं है उसके साथ क्या क्या काम आपको कर लेना है। तो देखिए ये जो न्यू rose plant आपके साथ शेयर किया था, देखिए ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया आना चालू हो गए हैं। इसका रिपोर्टिंग वीडियो आपके साथ शेयर किया था। मैंने थोड़ा सा एक मुट्ठी राइस खास, एक मुट्ठी वर्मी कॉम्पोस्ट, आधा मुट्ठी नीम खोल और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे दिया था बोन डस्ट। ये जो पॉटिंग सॉइल है इसी में ही मैंने लगा दिया था मेरा ये नया गुलाब का प्लांट। और देखिए जो फूल खिला था मैंने उस टाइम काट नहीं किया था, पर रिपोर्टिंग के बाद एक दो दिन के बाद जब फूल धीरे धीरे ख़राब होना शुरू हो जाएगा आपको तुरंत आपको कट कर लेना है। अगर आप रिपोर्टिंग के टाइम फूल कट नहीं किए हो तो, जैसे मैंने नहीं किया था तो मैंने अभी इसका कट कर दिया है। प्लांट को मैंने अच्छे से धूप में रख दिया है और रिपोर्टिंग के बाद एक हफ्ता हो गए हैं, मैंने कोई खाना यानी कोई फर्टिलाइज़र इसमें नहीं दिया है। एक हफ्ता बाद आज जो ट्रीटमेंट आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसी को ही आपको कर लेना है। आपका नया गुलाब का प्लांट ग्रोथ पे है कि ग्रोथ पे नहीं है, दोनों कंडीशन पे ही आप ये काम कर लेंगे ना तो rose plant का ग्रोथ कोई नहीं रोक सकता है। तो पहले शुरुआत में ही rose plant के साथ, rose plant का रूट के साथ हमको ये काम कर लेना है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि ऐसा कौन सा चीज़ है कि rose plant में रूट में खास करके हमको डालना ही डालना है। सबसे पहले एक कंटेनर के अंदर आपको एक मिक्सचर बना लेना है। इसके लिए आपको चाहिए, आपके पास कोई भी कंपोस्ट हो आप ले सकते हो, कि आपके पास जो रेडीमेड रोज़ फूड है वो भी आप ले सकते हो। तो एक प्लांट के हिसाब से आपको लेना है दो टेबलस्पून यानी दो स्पून आपको लेना है कंपोस्ट यानी रोज़ फूड, और उसके साथ आपको मिलाना है एक स्पेशल दानेदार चीज़, एक ग्रैनुअल फॉर्म में मिलता है, वो भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहले देखिए मैंने लिया है ये रोज़ फूड, मेरे पास रोज़ फूड था तो रोज़ फूड ही मैंने ले लिया है और इसके साथ मैं मिलाऊंगी ये ग्रैनुअल। तो कितना कितना आपको लेना है, एक प्लांट आपका गमले में यानी आठ इंच गमले में लगा हुआ है तो दो स्पून आपको लेना है कोई भी कॉम्पोस्ट, उसके साथ दो स्पून आपको लेना है ये, इस ग्रैनुअल को आपको दो स्पून लेना है। और आपका rose plant दस इंच बारह इंच गमले में लगा हुआ है तो इसको आपको बढ़ा देना है, यानी तीन से चार स्पून आपको लेना है। कोई भी कॉम्पोस्ट हो कि कोई भी रोज़ फूड हो, उसके साथ आपको तीन स्पून लेना है इस तरीके से ग्रैनुअल्स।
तो ये कॉम्बिनेशन में आपको एक मिक्सचर बना लेना है और इस मिक्सचर को हम कहाँ पे डालेंगे, गमले के किनारे बराबर डालेंगे कि रूट जोन में डालेंगे, वो आपके साथ शेयर करूँगी। क्योंकि ये जो फर्टिलाइज़र कह लिए कि ये जो आपको root growth promoter कह लिए, इसको बहुत ही अच्छे से हमको इस्तेमाल कर लेना है। जब भी हम कोई नया गुलाब का प्लांट गमले में लगा दिया है, एक हफ्ते के बाद आपको इस्तेमाल करना है। एक हफ्ता दस दिन बाद भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, पर उससे डिले आप मत करिए, क्योंकि हम ये जो फर्टिलाइज़र की ये जो root growth promoter plant में दे रहे हैं, ये रूट का ग्रोथ के लिए दे रहे हैं। तो देखिए ये था जो ग्रैन्यूल आपके साथ शेयर किया है, ये है ralligold gr. आप ऑनलाइन इसी नाम पे ही सर्च करिए, काफ़ी आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा। मैंने जो इस्तेमाल कर रही हूँ इसी को ही लेने का कोई ज़रूरत नहीं है, आपको और भी अच्छा प्रोडक्ट मिल जाए, आप एक बार फीडबैक देख के ही आपको लेना है, पर ralligold gr ही आपको लेना है। तो देखिए अब हमको करना क्या है, rose plant का मिट्टी को अच्छे से हल्का हाथों में हमको गुड़ाई कर देना है। इसमें आपको डीप गुड़ाई बिल्कुल नहीं करना है। और ये जो मिक्सचर हमने बना लिया है ralligold gr और कॉम्पोस्ट और रोज़ फूड मिला के, सिर्फ आपको प्लांट का रूट जोन में देना है। देखिए जो मेन स्टेम्प है उसके चारों तरफ मैं दे रही हूँ, तो इसी के तरह आपको देना है। गमले के चारों तरफ आपको फैलाना नहीं है। जैसे हम कोई खाद देते हैं सॉलिड फर्टिलाइज़र गमले का किनारे बराबर हम देते हैं, तो ये जो मिक्सचर हमने बना लिया है इसको गमले का किनारे बराबर आपको नहीं देना है, सिर्फ रूट जोन के आसपास आपको दे देना है। उसके बाद आपको हल्का सा पानी दे देना है। ऐसे पानी नहीं देना है कि गमले के नीचे से बह के जाए, इतना ही पानी देना है कि पानी गमले के अंदर ही रहे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको काम कर लेना है। कोई नया गुलाब आप लेके आए हो तो एक हफ्ता के अंदर ही आपको ये काम कर लेना है, ज़्यादा डिले आपको नहीं करना है, क्योंकि प्लांट का रूट ग्रोथ हमको बहुत ही जल्दी कराना है, तभी आगे जाके प्लांट अच्छा से जो भी हम खाना देंगे अच्छा से इंटेक कर पाएगा, अच्छे से ग्रोथ भी दिखाएगा। क्योंकि अब सही टाइम है प्लांट में ग्रोथ लेने का। ralligold gr का इस्तेमाल से प्लांट का रूट बहुत ही अच्छा हेल्दी रूट बन जाता है। आप जब खरीदेंगे ना कि आपके पास ऑलरेडी है तो आप देखे होंगे कि इसका जो पैकेट है, पैकेट के ऊपर ही पूरा एकदम अच्छा से यहाँ पे पिक्चर दे रखा है कि यहाँ का जो रूट ग्रोथ है, रूट ग्रोथ के लिए ये फर्टिलाइज़र हमको इस्तेमाल करना है। बहुत ही बढ़िया रहता है, आप इस्तेमाल करके देखिए। इस तरीके से न्यू rose plant के साथ आप काम करके देखिए, और आपके पास पुराना rose plant है तभी भी आप ये काम कर सकते हो, बहुत ही अच्छा से ग्रोथ उसमें भी आपको मिलेगा।
अब इम्पॉर्टेंट बात पे आते हैं कि फ्रेंड्स, ये जो आपने मिक्सचर यूज़ कर लिए हो उसके बाद एक हफ्ता दस दिन के अंदर प्लांट में और कुछ भी आपको नहीं देना है, कोई फर्टिलाइज़र भी नहीं देना है, कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र भी नहीं देना है, कोई फंगिसाइड भी नहीं देना है, कुछ भी नहीं देना है। ये हमने जो ये मिक्सचर प्लांट में दे दिया है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा गुड बैक्टीरिया rose plant के रूट पे आ जाएगा और इस मिक्सचर को आपको दोबारा इस्तेमाल करने का ज़रूरत नहीं है। दस दिन बाद से rose plant में जैसे ग्रोथ के लिए हम फर्टिलाइज़र देते हैं, इस तरीके से हम काम करना चालू करेंगे। जैसे केमिकल फर्टिलाइज़र का बात करूँ तो बारह इकसठ जीरो आप दे सकते हो, एक लीटर पानी में एक ग्राम से भी कम इस्तेमाल आप कर सकते हो। आप मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र भी दे सकते हो। तो इस तरीके से फर्टिलाइज़र हम देते रहेंगे, पर दस दिन के बाद ही हमको देना है, उससे पहले हमको कुछ भी नहीं देना है। सिर्फ पानी प्लांट में देते रहना है, जैसे मिट्टी हल्का सा ड्राई दिखे पानी हमको दे देना है। और साथ में आपको करना है प्लांट को अच्छे से शावरिंग, जैसे मैं पिछले वीडियो में भी आपको बता दिया था, दोनों टाइम आपको अच्छा से शावरिंग करा देना है। प्लांट के पत्ते के नीचे से भी आपको अच्छा से पानी का स्प्रे कर देना है। इससे प्लांट हमारा बीमारी से दूर रहेगा और प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा न्यू ग्रोथ आने में भी जो मॉइस्चर आप बना के रख रहे हो पानी का स्प्रे करके, तो इससे बहुत ही हेल्पफुल रहता है। और एक इम्पॉर्टेंट बात है कि जो नया गुलाब आप लगा के रखे हो उसको कोई कटिंग प्रूनिंग आपको नहीं करना है। तो वीडियो पे कोई कंफ्यूजन है तो आप ज़रूर मेरे को पूछ सकते हो। आज का वीडियो आई होप आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपके लिए, आपका जानकारी के लिए और आपका गुलाब का प्लांट के लिए भी। और प्रोडक्ट मिलने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, ऑनलाइन में आसानी से आपको मिल जाएगा। कोई फ्रेंड्स आप पूछते हो कि लिंक मांगते हो तो लिंक मैं नहीं दे सकती, क्योंकि जो जो प्रोडक्ट मैं इस्तेमाल करती हूँ वीडियो पे आपको दिखाती हूँ, आपको रिकमेंड करती हूँ, मैं खुद खरीद के तभी इस्तेमाल करती हूँ। ये कोई प्रमोशनल वीडियो आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ, तो इसके कारण में मैं लिंक भी नहीं दे सकती हूँ। पर किस तरीके से आपको सर्च करने से मिल जाएगा उसका ऑप्शन मैं आपको ज़रूर बताती हूँ और आपको प्रोडक्ट भी दिखा देती हूँ। तो I think I hope product मिलने के लिए आपको कोई परेशानियाँ नहीं होगा। तो आज का वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करा करिए और मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, मेरे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening, take care, bye.